नमस्कार, next9life देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस वीडियो में, जहां एक ओर उत्तर प्रदेश में आजमगढ़ और रामपुर उपचुनाव को लेकर लगातार पार्टियां तैयारियों में जुटी हुई हैं, तो वहीं दूसरी ओर एक सनसनीखेज खबर सामने आई है। जी हां, आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी के संरक्षक ला-, mulayam singhyadav की छोटी बहू और साथ ही बीजेपी की नेता aparna yadav को जान से मारने की धमकी देने की सनसनीखेज खबर सामने आई है। जी हां, मिली जानकारी के मुताबिक बीती रात aparna yadav को Whats'app call के जरिए एक अनज-, अज्ञात नंबर से जा-, अ, कॉल आया, जिसके बाद उन्हें इस कॉल पर जान से मारने की धमकी दी गई। जी हां, अज्ञात आरोपी द्वारा बहत्तर घंटे के अंदर aparna yadav पर आत्मघाती हमला करने की बात कहे की पुष्टि की गई है, जिसके बाद पूरे परिवार में सनसनी मच गई। वहीं मामले में कार्रवाई करते हुए aparna yadav के पीएसओ ने गौतम पल्लवी थाने में मामले, अ, ये जो पूरा मामला है इसे दर्ज कराया है। वहीं इसके बाद, अ, थाना पुलिस ने इस, अ, Whats'app call पर जो नंबर, अननोन नंबर जो आया है उसके आधार पर मामला दर्ज कर लिया है और साथ ही सर्विलांस, अ, पर लगा दिया गया है पुलिस टीम को। लगातार मामले की छानबीन की जा रही है, जिसके बाद सवाल ये उठता है कि जहां एक और, अ, लोकसभा, अ, सीटों पर रामपुर और आजमगढ़ की लोकसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं, जिसे लेकर के सभी पार्टियां लगातार तैयारियों में जुटी हुई हैं, तो वहीं दूसरी ओर बीजेपी नेता aparna yadav को जिस तरह से दिन दहाड़े जान से मारने की धमकी आई है, उसके बाद कहीं ना कहीं ये सवाल खड़ा हो जाता है कि आखिरकार क्या कुछ वजह है जो इस तरह से अचानक aparna yadav को खुलेआम इस तरीके से धमकी दी गई है। जी हाँ, उन्हें बहत्तर घंटे का समय दिया गया है कि बहत्तर घंटे के अंदर aparna yadav को इस तरह, अ, उन पर, उनको टारगेट करके और उन पर आत्मघाती हमला करने की बात इस Whats'app call के जरिए की गई है, जिसके बाद पूरे परिवार, अ, के बीच सनसनी फैल गई है और साथ ही बीजेपी नेत्री के समर्थकों के बीच भी काफी ज्यादा सनसनी फैल गई है। लगातार मामले की जांच गौतम पल्लवी पुलिस, अ, थाने की पुलिस जो है लगातार मामले की जांच कर रही है। आखिरकार क्या कुछ निकल कर आता है ये, अ, पता चल ही जाएगा, लेकिन फिलहाल अभी सवाल यही उठता है कि चुनावी माहौल के बीच जिस तरह से बीजेपी नेत्री aparna yadav को खुलेआम जान से मारने की धमकी दी गई है, उसके बाद कई तरह के सवाल खड़े हो जाते हैं। लेकिन इन सवालों के जवाब तो पुलिस कार्रवाई, पुलिस की छानबीन के बाद ही पता चल पाएंगे। लेकिन आखिरकार aparna yadav को जिस तरह से बहत्तर घंटे का वक्त दिया गया है, आखिरकार क्या कुछ होता है ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल के लिए इस खबर पर इतना ही। ऐसी ही तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए next9life। नमस्कार।